हेलो स्टूडेंट वेलकम टू बायो फीचर मैं अमित क्लास 10 के साइन्स में बाइलोजी सेक्षन से फर्स चप्टर लाइफ प्रोसेस को लेकर आया हूँ स्टूडेंट आज की इस वीडियो लेक्चर में हम नूट्रिशन और उसके टाइप्स के बारे में समझेंगे और आप इस चैनल पर नए हूँ CBSC क्लास 10 या स्टेट बोर्ड इग्जाम प्रिपेशन करना चाहते हूँ तो चैनल को सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन अन कर ले ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके स्टेट स्टार्ट करते हैं नूट्रेशन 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 नूट्रेंट वर्ड से डिराइवड हुआ है और स्टेट आप जानते हैं कि फूड इस दे वन आप बेसिक रिक्वार्मेंट आफ और लेविंग और्गनिजम स्टेट जो फूड होता है वो सबकी बेसिक ज़रुत है और फूड इसले बेसिक ज़रुत है क्योंकि वो एनरजी देता है वो बोडी में रिपेर्मेंट का काम करता है तो फूड सब के लिए वो चाहे वो एनिमल हो चाहे वो प्लांट हो सबकी बेसिक नीड है तो फूड को लेना या उस न्यूट्रेंड को लेना उस न्यूट्रेंड को लेना ताकि वो न्यूट्रेंड बोडी के अंदर जाए तो फिर उसका यूटलाइज हो उसका यूज हो बॉडी में जितनी भी activity हो रही है उसमें energy की ज़रत है बॉडी में जैसे तिधेर सारे functionality चल रहे हैं तो उसमें कहीं energy की ज़रत है और energy provide करने के लिए हमें food लेना पड़ेगा तो हम food लें और food में जो भी essential nutrient है वो हमारी body में utilize किये जाए ताकि हमारी body की जो भी functionality है जो भी function है वो continue रहे वो बनी रहे तो इसी को कहते है nutrition simple definition the process of intake of nutrient nutrient को intake करने की process and its utilization और उसको utilize करने की process मतलब एक ऐसा process जिसमें nutrient लिया जाता है और वो nutrient body के अंदर जाकर utilize होता है by an organism किसी organism के द्वारा in a various biological activity और जो कि घेर सारे biological activities में help करता है तो definition का मतलब यह है कि nutrition एक ऐसी process है जिसमें nutrition को लिया जाता है intake किया जाता है और organism द्वारा उसका utilize होता है ताकि उसकी पूरी जो भी biological activity है वो proper work करती रहे तो यह हो गया nutrition यह चाहे animal हो चाहे plant हो सब nutrient लेते हैं सब अपना-पना food लेते हैं भोजन बनाते हैं भोजन लेते हैं ठीक है nutrition के mode पे जो living organism है वो दो तरीके के होते हैं मतलब अगर हम बात करें कि mode of nutrition तो mode of nutrition is based पे living organism दो तरीके के होते हैं आप यहाँ देखिए कि living type of nutrition living organism so two mode of nutrition दो तरीके का nutrition mode represent करते हैं एक तो है autotropic nutrition जिसको आप holophighting nutrition कहते हैं और दूसरा है heterotropic nutrition student autotropic nutrition करने वाले organism को हम autotrops कहते हैं और heterotropic nutrition करने वाले organism को heterotrops कहते हैं हम कैसा समझते हैं यह autotrop क्या होते हैं या फिर heterotrop क्या होते हैं तो autotrop उनको बोलते हैं जो अपना food खुद से बनाते हैं inorganic raw material से synthesize their own organic food from inorganic raw material मतलब कि inorganic raw material से organic food बनाएं वो खुद से जैसे एक छोटा सा example मैं आपको reaction बता दूँ co2 आपने देखा होगा कि यह reaction of photosynthesis का co2 यह inorganic raw material है plus h2o जब यह मिलते हैं तो यह organic raw material बनाते हैं ch2o यह बनाते हैं ch2o और इसके बदले में यह release करते हैं आपको release करते हैं यहाँ पर ठीक है auto release करते हैं तो यहाँ पर यह simple समझ में आता है यह जो ch2o है empirical form में हमने लिखा है यह है glucose यह carbohydrate तो यह organic material है और यह दोनों inorganic raw material है तो inorganic raw material से organic raw material बनता है तो ऐसे organism जो अपना यह वाला काम खुद कर ले रहे हैं आप basically plant में देख सकते हैं या कुछ bacteria वागरे में भी तो उनको autotropic nutrition कहते हैं या ऐसे organism को autotrops कहते हैं heterotropic में ऐसा नहीं होता वो अपना food खुद से नहीं बना पाते यह totally unable to manufacture their own food वो अपना भूजन नहीं बना पाते फिर क्या करते हैं यह obtain organic food from outside वहाँ इन औरगनिक वाला matter नहीं है कि raw material लेंगे वो डारेक्ट औरगनिक food लेते हैं outside से बाहर से जैसे animal वगेर हो गए ठीक है तो हम लोग heterotropic nutrition वाली category में आते हैं आगे student देखते हैं कि autotropic nutrition को और अच्छे से समझते हैं कि यह autotropic nutrition क्या है student autotropic nutrition may be two types autotropic nutrition दो तरीके के हो सकते हैं एक photo autotropic photo का मतलब होता light autotropic अपना भुजन खुद से बनाएंगे raw material से बनाएंगे बट इसमें एक चीज़ एड हो गया photo तो photo का मतलब होता light कहीं कहीं light involved हो गया है तो देखिए कि solar energy is used in synthesis of food मतलब food अपना खुद से तो बनाएगा ही बनाएगा बट उसमें एक चीज़ नहीं आगए क्या solar energy के presence में मतलब sunlight के presence में कहां कहां मिलेगा आपको सारे green plant में आपको देखने को मिल जाएगा और कहां मिलेगा कुछ प्रोटिस जैसे यूगलीना में आपको मिल जाएगा और कुछ chlorophyll containing bacteria में भी यह देखने को मिलेगा कि फोटो ऑटोट्रॉपिक nutrition करते हैं बस याद रहे कि solar energy यूज करते हैं फोट बनाने के लिए लेकिन कुछ और भी autotrop होते हैं जिनको हम chemo autotrop कहते हैं और chemo autotrop जैसे की नाम से पता चला है chemo यानि chemical तो chemo autotrop energy released during oxidation of inorganic substance is used in synthesis of food मतलब कि जब यह अपना food बनाते हैं तो उस पना food बनाने के लिए क्या करते हैं यह कि oxidation करते हैं student यह oxidation करते हैं inorganic substance का ठीक है oxidation of inorganic substance जब यह और इनर्जी रिलीज होती है कैसी इनर्जी आपको बताते हैं heat energy energy released होती है और इसी heat energy को वह as a food लेते हैं यह लोग as a food इसका यूज करते हैं ठीक है तो इसको आप समझिएगा तो इसमें आते हैं आपके sulfur bacteria है और यह nitrate bacteria जैसे नाइट्रो बैक्टर नाइट्राइड बैक्टेरिया नाइट्रो सोमोनास यह सब कीमो आट्रो टॉप्स हैं next देखते हैं 亞 Hai Hyattного athletic nutrition थे में हाब following टाइब ये भी कुछ जैसे अब यह आपने देख़ा four to ओर के more Fine Um Ee इस तरीके से nutrit cool जो होते हैं जो की खुद से अपना אזा फूड नहीं बना पाते हैं डिपेंड और living organism दूसरे living organism पर depend होते हैं तो उसमें सबसे पहले category है holojoic holojoic ठीक है holojoic या फिर holotropic nutrition कहते हैं इसमें क्या होता है कि these ingest mostly solid sometime liquid food all animal मतब जितने भी animal हैं वो holojoic nutrition represent करते हैं इसमें holojoic का मतलब क्या होता है कि यह organism directly क्या करते हैं यह organism क्या करते हैं solid हो कभी-kभी liquid यह food direct ingest यह ingestion करते हैं food को डारेक्ट लेते हैं जैसे हम लोग का nutrition holojoic nutrition है इसमें भोजन को हम लोग ingestion करते हैं फिर भोजन अंदर जाता है तो digestion होता है फिर इसके बाद absorption होती है देन assimilation होता है तो यह जो process है यह holojoic nutrition के process है मतलब ingestion वाली process कहीं कहीं आपको देखने को मिल रही है ठीक है तो ऐसे organism जो क्या करते हैं ingestion करते हैं solid या liquid food का जैसे कि animal वो holojoic nutrition है ठीक है हम यह बाद भी holojoic nutrition करता है इस बात को यह तक ना फिलाल हम आगे बात करेंगे दूसरा सैप्रो ट्रॉपिक nutrition सैप्रो ट्रॉपिक nutrition कहीं कि इसको सैप्रो फिटिक सैप्रो जो एक लिखा रहे तो तो समझते हैं क्या चीज़ है सैप्रो का मतलब होता है dead and decaying material मतलब यह ऐसे living organism जो dead या decomposed body को यह decaying body को दिखियो यह putrefaction का मतलब होता है decaying body जो decaying body होती है उसके surface पे जाते हैं और वहां से अपना organic food को लेते रहते हैं तो these absorb through their body surface यह अपने body surface के जरी एब्सॉर्ब करेंगे organic food को जो की बना हुआ है form due to putrefaction of dead organism organism मतलब यह dead organism के decaying होने से उसके उसके सड़ जाने से जो है जो भी organic flood बने है वहां से अपना food लेते हैं तो ऐसा nutrition जो है वह saprotropic nutrition कहा जाता है खास करके fungus में देखने को मिलता है इसको ठीक है student अगर यह घटना अगर यह घटना animal dead and decaying body अगर वह animal की हो तो इसको हम लोग saprojoic कहते हैं क्या कहते हैं saprojoic कहते हैं अगर यह plants हो कोई plants हो तो उसको हम लोग saprophytic कहते हैं क्या कहते हैं saprophytic यह दो टर्म या दखना saprojoic जो एक मतलब यानी जून यानी अनिमल, फिटिक यानी फाइटन यानी प्लांट तो यह dead and decaying plant पे और यह dead and decaying animal पे यह दोनों कंडिशन को सैप्रो ट्रॉप्स कॉमनली कहते हैं आगे देखते हैं parasitic nutrition, parasitic nutrition student वो nutrition होता है जिसमें कोई भी living organism ठीक है उस दूसरे किसी animal पे या plant पे डिपेंड रहता है वहाँ से नरिश्मेंट लेता है तो जिस पे डिपेंड रहता है वो उसको host कहा जाता है ठीक है तो यहाँ पर देख लिजे कि these derived their nourishment from body fluid और tissue ये जो है body के fluid हो गए जैसे blood वगएर हो गए या फिर body का tissue ले लो आप तो उस पे डिपेंड होते हैं of live animal and plants called their host ठीक है तो जो भी animal है जो भी जिन्दा animal है या जिवित plant है उनकी tissue से या उनकी body fluid से जो nourishment करते हैं और उससे derived होते हैं ठीक है उसी पे based रहते हैं ठीक है तो वो parasitic nutrition है और जिस पे वो based होते हैं जिससे वो अपना nutrition ले रहे हैं उसको host कहते हैं और ये host animal या plant किसी की body हो सकती पर ये living होते हैं host जो होगा वो living होगा दे में भी एक्टो पैरासाइट as well as endo पैरासाइट अब एंडो का मतलब हो सकता है कि वो body के अंदर की तरफ हो और वहां से nutrition अपना ले रहे हो तो इसको बोलें एंडो पैरासाइट हो सकता है body के surface के बाहर हो और वहां से अपना nutrition ले रहे हो ठीक है तो parasitic condition एक्टो और एंडो दो टाइप की हो जाती है यह आपको बहतर समझना होगा ठीक है तो यहां आगे देखते हैं यूगलीना एक important बात आपको नहीं भूलना है यूगलीना mixotropic है mixot मतलब mix है यानि बोथ autotropic as well as saprotropic saprotropic यानि type of heterotrops तो यूगलीना जो होता है वो autotropic भी होता है और saprotropic भी होता है यह बात बिलकुल नहीं भोलना है most important आगे देखते हैं student कुछ another types of heterotrops के बारे हम डिसकसन करेंगे जो आपके लिए जानना बेहत ज़रूरी है बिलकुल हर्वी ओरस आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे different type of heterotrops है जो plant पर feeding करते हैं कुछ annual plant दोनों पर रहते हैं तो उनको omnivorous कहते हैं जैसे man हो गए cockroach हो गए पर student कुछ और भी unique type के heterotrops देखने को मिलते हैं जैसे कि यह हो गया coprophagus जो coprophagus होता है feed on fishes यह अपने fishes पर ही feeding करते हैं जैसे कि rabbit हो गए या pig हो गए यह अपने fishes पर ही उसी को as a food लेते हैं और कुछ insects को लेते हैं feeding on insects that is called insectivorous जैसे कि frog हो गए वाल लिजार्ड हो गए कुछ होते हैं cannibalism cannibalism means होता है feed on species जो अपनी species को खा जाए जैसे snack हो गया scorpion हो गया तो on species को क्या करेगा feed करेगा तो cannibalism इनको बोलेंगा हम लोग और इसके बाद saprojoic अभी आपने बता है saprojoic जो है वह decaying animal feeding करेगा saprophytic decaying plant पर feeding करेगा और तो और कुछ और भी heterotrops है student जैसे यहां पर sangivorous sangivorous का मतलब होता है which feed upon blood जो blood pedipend हो जैसे leech हो गया leech ठीक है female mosquito हो गया ठीक है तो यह blood पर डिपेंड होता है यह blood लेते हैं blood से अपना food लेते हैं एक और है detriores detriores क्या होता है feed organic mixed feed organic mixed feed organic material mixed in soil यहां पर एक word आप यूज कर लीजेगा मतलब soil को लेखाते हैं उससे organic material को निकालते हैं यह काम अर्थ warm करते हैं तो उनको detriores कहते हैं ठीक है और एक last देखते हैं यह présentation प्रीडेटर होते हैं क्या होते विए प्रीडेटर जो देख प्रेंड प्रें को खा तो इस तरीके से स्टूडेंट यह डिफरेंट टाइप आफ हेट्रो ट्रॉप्स हैं जो आपको बहतर समझ में आया स्टूडेंट इस सारी चीजों का आप अच्छे से देखिए वीडियो को ज्यादा स्पीड लग रहा हो तो आप वीडियो को रोक रोक के देख लीजेगा व आपको एक दम कुछ भी इसके बाद कुछ बचे का नहीं सिर्फ एक बार NCRT की बुक उठाया करो गो थ्रू कर लिया करो बस यहां से वीडियो देखो नोट्स बनाओ और हमारा एक टेलेग्राम चैनल है आप वहां जोइन कर लिजे वहां पे आपको नोट्स पीडियाफ मि ठीक है बार फीचर्स का वहां पर लोगो दिखाई देगा आप उसको क्लिक करीगा फिर जोइन हो जाएगा तो वहां पर आपको नोट्स मिलते रहेंगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद